हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको माता लक्ष्मी हमारे घर में कैसे निवास करें उसके कुछ उपाय बता रहा हूँ। यह उपाय यदि आप करोगे तो माता लक्ष्मी हमारे घर में हमेशा के लिए निवास करेगी। सुख समृद्धि से हमारा घर परिपूर्ण हो जाएगा, सुख शांति हमारे घर में बनी रहेगी। शुक्रवार के दिन सफ़ेद वस्त्र धारण करें। पूजा घर में माँ लक्ष्मी की प्रतिमा पर कमल का सफ़ेद पुष्प अर्पित करें, इससे हमारी माता प्रसन्न होती है। यदि आपके घर में बरकत रुक गई है तो शुक्रवार के दिन श्री लक्ष्मी और श्री सूक्त का पाठ करें। एक बार घर के अंदर नमक के पानी का पोछा जरूर लगाएँ, जिससे स्वच्छ घर रहेगा तो माता लक्ष्मी का आगमन रहेगा। पीपल के वृक्ष की छाया में खड़े होकर लोहे के पात्र में चीनी, घी, दूध सभी को मिलाकर पीपल की जड़ में यदि हम उन्हें डालते हैं तो लंबे समय तक सुख समृद्धि रहती है और लक्ष्मी का वास हमारे घर में बना रहता है। अगर आप किसी शुभ कार्य के लिए घर से बाहर जाते हैं तो आप दही खाकर शुभ कार्य के लिए निकलें तो निश्चित है आपका वह कार्य जरूर पूर्ण होगा। गाय के घी का दीपक जलाएं, सफ़ेद बत्ती का प्रयोग ना करके लाल रंग के धागे का इस्तेमाल करें। सोने से पहले यदि हमारे घर के अंदर आप कपूर जलाते हो तो जो नकारात्मक ऊर्जा होती है वो ख़त्म हो जाती है और माता लक्ष्मी का वास होता है। बिखरा हुआ सामान घर के अंदर ना छोड़ें, सभी सामान को इकट्ठा करके उसे यथास्थान पर रखें। बुजुर्गों का सम्मान करें, अपने से बड़े हैं, हमसे जो बड़े हैं उनका हमें सम्मान करना चाहिए। शुक्रवार को सफ़ेद मिठाई, कोई भी मिठाई हो, उसका माता लक्ष्मी को भोग जरूर लगाएं, इससे माता प्रसन्न होती है। यदि आप यह उपाय करते हैं तो माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है, खुश होती है और हमारे घर में हमेशा के लिए उनका वास हो जाता है। माता लक्ष्मी के ये उपाय करने से हमारे घर के अंदर सुख समृद्धि आती है, धन, अपार धन की मात्रा हमारे घर के अंदर बढ़ती है, गृह कलेश, अशांति बिल्कुल यहाँ से दूर हो जाती है और माता लक्ष्मी का हमारे घर के अंदर वास रहता है। तो ये उपाय आपको अवश्य करने चाहिए।